Hello everyone, welcome and welcome back to my channel Mercy Singh. तो आज का वीडियो मैं बना रही हूँ specially Guwahati University BEd entrance test के ऊपर। तो जो लोगों ने 6 अगस्त को एग्जामिनेशन अटेंड किया था, मतलब एग्ज़ाम दिए थे, अपीयर किए थे, तो उन सारे स्टूडेंट्स के लिए मैं एक वीडियो लाई हूँ। आज का ये वीडियो पूरा का पूरा नॉलेज मिलेगा आप लोगों को क्या करना है अभी। पहले तो एक आप लोगों के लिए merit list आएगा, देन आप लोगों के लिए फाइनल merit list आएगा, फिर कॉलेज, सारे कॉलेजेस, एफिलिएटेड कॉलेज के लिए, गवर्नमेंट प्राइवेट सारे कॉलेजेस के लिए एक नोटिस आएगा और ओवरऑल नोटिस भी आएगा, ठीक है। तो cut off क्या रहेगा सारा कुछ मैं बताऊंगी। कास्ट अगर कैटेगरी चेंज करवाना हो कैसे करोगे, ओएमआर शीट कैसे क्लेम करोगे, वो सारा कुछ मैं बताऊंगी। क्या क्या डॉक्यूमेंट सबमिट करना है, सब कुछ ए टू जेड सारा कुछ बताऊंगी। तो थोड़ा सा वेट करो, वीडियो को बिना पॉज किए स्किप किए आप लोगों को एंड तक देखना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो बहुत दिनों से मैं वीडियोस नहीं दे पा रही हूँ क्योंकि मेरा भी खुद का भी एग्जाम्स आ रहे हैं। guwahati University के अंदर बीएड फर्स्ट ईयर में हूँ और इसका अभी फाइनल एग्जामिनेशन होगा अगस्त ट्वेल्व से स्टार्ट होगा। आप सभी को पता ही होगा शायद एग्जामिनेशन होने वाले है, उसके वजह से आप लोगों को अभी फर्स्ट ईयर में एडमिशन मिलेगा, हम लोग सेकेंड ईयर में प्रमोट हो जाएंगे। तो अभी कास्ट के बारे में मैं बताती हूँ कि कास्ट में अगर आपने गलत डाला है, आप जनरल कैटेगरी को हो, एस सी एस टी डाल दिए हो और एस सी एस टी हो आपने जनरल डाल दिया है, तो जो जनरल कैटेगरी का आ, मतलब जो एस सी एस टी का फ़ायदा मिलता है, बेनिफिट मिलता है, वो आप लोगों ने जनरल डालने की वजह से आपको रैंक लिस्ट में थोड़ा सा आप लोगों को आ, मतलब लिस्ट प्रिपेयर करने में आप लोगों का नाम थोड़ा नीचे आ जाएगा। तो इसके वजह से मैं बताने वाली थी, आप लोग इसको करेक्ट भी कर सकते हो। तो कुछ अमाउंट आपको पे करने होते हैं और डॉक्यूमेंट्स भी देने होते हैं, वो हार्ड कॉपी आपको मतलब देना होगा, ठीक है। तो उसके बारे में बताऊंगी इस स्क्रीन पर, ठीक है।
तो स्क्रीन पर जो मैं दिखा रही हूँ ये सारे 2022 हमारे टाइम के इन्फॉर्मेशन है। तो यहाँ से आप लोगों को थोड़ा सा आइडिया लेना है कि करेक्शन करना है अगर आपको कैटेगरी कास्ट, तो आप लोगों को एडमिट कार्ड, मनी रिसिप्ट देना होगा 500 का, और उसके साथ कैटेगरी चेंज करने के लिए कास्ट सर्टिफिकेट का जेरोक्स कॉपी और आपको 1700 जो पे किए थे वो मनी रिसिप्ट भी देना होगा। ये चार डॉक्यूमेंट्स चार डॉक्यूमेंट्स अगर देते हो तो आपका आप लोग ओएमआर शीट भी क्लेम कर सकते हो और कैटेगरी भी चेंज करवा सकते हो। सिर्फ एक ही डिफरेंस है, ओएमआर शीट के लिए आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म देना होता है और कैटेगरी चेंज करवाने के लिए कैटेगरी सर्टिफिकेट। तो आपका जब भी ये प्रोविजनल लिस्ट निकलेगा, आपका नाम आएगा, अपना देखना सब ठीक है कि नहीं। अगर कुछ भी गलत होता है तो आप लोग क्लेम कर सकते हो या फिर रिक्वेस्ट कर सकते हो करेक्शन के लिए। और एक बात, ये फाइनल merit list नहीं है, ये सिर्फ जनरल merit list है। आपका नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने अटेम्प्ट किए, कितना करेक्ट कितना गलत, वो सब कुछ देख सकते हो। और अगर कुछ गलत आता है इस merit list में तो आप लोग कैसे क्लेम करना है, ये एक इन्फॉर्मेशन देने के लिए पहले merit list आता है।
और नेक्स्ट आएगा आप लोगों को फाइनल merit list. जब आपका प्रोविजनल merit list में से सब कुछ करेक्शन हो जाता है तो आता है final merit list. Final merit list में आप लोगों का नाम अगर सब कुछ सही रहा तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो कोई भी N C T E recognise colleges institution में। तो सारे guwahati University के कॉलेज के बारे में मैंने वीडियो ऑलरेडी अपलोड किया है, आप लोग जितना मन करे उतना आप लोग अप्लाई कर सकते हो, कोई भी आपको रोक नहीं सकता। चार पाँच छः सात जितने कॉलेजेस में आपको चाहे आप लोग अप्लाई करते रहना आपको मर्जी से, क्योंकि आपको अपने मार्क्स के बेसिस पे कौन सा कॉलेज मिलेगा ये आपको आइडिया लगा के कम से कम पाँच से ज़्यादा आपको करना है। अगर बहुत हाई रैंक में है आप लोग तो कोई भी कॉलेजेस में आपको शायद मिल जाए, फिर भी आपको दो तीन तो ऑप्शन रखने होते हैं। उसके बाद फाइनल merit list आने के बाद आपको कॉलेजेस में अप्लाई करने का ऑप्शन आएगा। तो अप्लाई कब कर पाओगे, अगर आपका cut off मार्क्स जनरल मतलब अनरिजर्व कैटेगरी सिक्सटी मार्क्स रहने होंगे फोर हंड्रेड में से, और जो रिजर्वेशन है S C, S T, O B C, M O B C, E W S उनके लिए फिफ्टी मार्क्स मिलने से हो जाता है, पर जनरल कास्ट के लिए सिक्सटी मार्क्स होना ही होगा। तो ये बात आप लोगों को ध्यान में रखनी है। और आप लोग फुल merit list भी जाके चेक कर सकते हो लास्ट ईयर कैसे आया था, कैसे आप लोगों का merit list प्रिपरेशन किया जाता है, थोड़ा आइडिया ले सकते हो।
तो जनरल कैटेगरी का अलग से cut off आता है और जो रिजर्वेशन रहता है उनका अलग से cut off आता है, ठीक है। तो दोनों cut off अलग अलग है, तो सिर्फ दस बीस मार्क्स का डिफरेंस रह सकता है, पर लास्ट ईयर का आप लोग देख सकते हो स्क्रीन पर। तो पहले आएगा एक लिस्ट, मतलब merit list आएगा, आप लोगों ने कितना नंबर ऑफ क्वेश्चंस अटेम्प्ट किया है, कितना करेक्ट कितना रॉन्ग, और उसमें से आपको कितना मार्क्स मिलता है नेगेटिव मार्किंग होने के बाद, तो वो सब कुछ आपको दिखाया जाएगा, एक लिस्ट आएगा, ठीक है। वो फाइनल नहीं है, तो आप लोग वो लिस्ट आने के बाद एक आएगा फाइनल merit list, उसमें सारा कुछ करेक्शन करा रहेगा, जो भी आप लोगों ने करेक्शन करवाना चाहते थे, आंसर शीट वगैरह सब कुछ हो जाने के बाद आपका जो फाइनल merit list आता है उसके बाद आप लोगों को अप्लाई करना होता है कॉलेजेस में जाके। तो आपको जो भी कॉलेज कन्वीनियंट होता है या फिर आप लोग उस कॉलेज में आप लोगों को लगता है कि आपका नंबर के हिसाब से, मार्क्स के हिसाब से आपको यहाँ पे मिलेगा, तो उन सारे कॉलेजेस में आप लोग अप्लाई कर सकते हो। खुद जाके पर्सनली आप लोगों को फॉर्म लाना होता है। लास्ट ईयर ऑफलाइन ही था, तो इस बार का मैं कुछ बता नहीं सकती ऑफलाइन होगा कि नहीं, ऑनलाइन होगा कि नहीं, पर ऑनलाइन नहीं होता है ज़्यादातर। जितने सारे कॉलेजेस में फॉर्म देते हैं आपको खुद जाकर लाने होते हैं, स्टूडेंट खुद जाते हैं या फिर पेरेंट्स जाते हैं, फॉर्म लाते हैं, उसको फिलअप करके फिर से आपको सबमिट करने भी जाना होता है। अगर हो सके तो आप लोग एक ही दिन में सबमिट भी करके आ सकते हो, पर सबमिट का डेट अलग देता है वो लोग, तो बोलते हैं कि एक दिन में फॉर्म पूरा दिया जाएगा, तो और एक डेट दिया जाएगा कि इतने तारीख में आप लोगों को फॉर्म फिलअप करके आपको यहाँ पे डाल देनी है। तो एक डब्बा रहेगा, तो डब्बे में आपको डालने होते हैं। तो ये है थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन। तो आज का अगर वीडियो अच्छा लगा है तो please like share and subscribe करना मत भूलना, इससे मेरे चैनल ग्रो होता है और मुझे मोटिवेशन मिलता है आगे भी वीडियो बनाते रहने का।
तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे नए इन्फॉर्मेशन के साथ। Till then stay safe, stay healthy, stay tuned for next video. Bye bye.